तो भाई फाइनली स्कोडा की कुशाक का ये लिमिटेड एडिशन मॉडल है जो कि ओ एन एक्स नाम से कंपनी ने मार्केट के अंदर लॉन्च कर दिया है। पहला ये मॉडल है जो कि आप अपनी स्क्रीन के सामने देख सकते हैं और ये ग्रे कलर में बहुत ही ज़्यादा सुंदर गाड़ी लग रही है। इस तरह का कुछ आपको गाड़ी के अंदर ग्राफिक्स देखने के लिए मिल जाएगा जो कि गाड़ी की जो अपीयरेंस है ओवरऑल इन्हेंस कर रहा है। गाड़ी के अंदर आपको 16 इंचज़ के टायर देखने के लिए मिल जाएंगे जो कि स्पेशल व्हील कवर के साथ आते हैं। गाड़ी के अंदर आपको यहाँ पे ओनिक्स की बैचिंग देखने के लिए मिल जाएगी और अगर गाड़ी के पीछे की तरफ आप आते हैं तो आप देखेंगे कि कंपनी ने एलईडी का जो ट्रेंड है उसको फॉलो नहीं करा है, उसकी बजाय गाड़ी के अंदर आपको हेलोजन में सेटअप दे दिया है जो कि आपको हेलोजन में टेल लाइट्स देखने के लिए मिलेंगी ही मिलेंगी। बाकी गाड़ी के पीछे आपको स्कोडा की बैचिंग देखने के लिए मिल जाएगी, कुशाक की बैचिंग देखने के लिए मिल जाएगी। गाड़ी के अंदर आपको defogger, rear wiper, shark fin antenna, roof rail से लेकर सारी की सारी चीज़ें पैक होके मिल जाएंगी। यहाँ पे आपको फेक एग्जॉस्ट देखने के लिए मिल जाएंगे, रिफ्लेक्टर गाड़ी के अंदर देखने के लिए मिल जाएंगे। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो हैवी क्लेडिंग भी गाड़ी के अंदर आपको देखने के लिए मिल जाएगी जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा शायद मदद करे ऑफ रोडिंग में। रूफ रेल्स की बात करें तो रूफ रेल्स का आपको मैट कलर का डिज़ाइन देखने के लिए मिल जाएगा जो कि ओवरऑल गाड़ी को कॉम्प्लीमेंट कर रहा है अपने साथ में। आफ्टर मार्केट अगर गाड़ी के अंदर आप काम करवाना चाहें तो करवा सकते हैं। क्रोम फिनिश अगर आप विंडो के ऊपर कुछ काम करवाना चाहते हैं वो आप करवा सकते हैं। कुछ इस तरह का गाड़ी का फ्रंट का एलईडी में प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगे जो कि डीआरएल के एलईडी डीआरएल के साथ आते हैं। तो ये जो skoda kushaq की जो टिपिकल ग्रिलिंग है वो भी यहाँ पे आपको सेम देखने के लिए मिल जाएगी। क्रोम फिनिश में देखने के लिए आपको ग्रिल मिल जाती है जो कि अच्छी खासी गाड़ी को लुक प्रोवाइड करती है। तो ये हैं गाड़ी के डीआरएल्स, आप देख ही सकते हैं किस तरह के डीआरएल्स आपको लग रहे हैं। प्लीज़ कमेंट सेक्शन में हमें अपनी राय ज़रूर बताइए। बाकी गाड़ी की अगर हम फॉग लैम्प्स की बात करें तो गाड़ी के अंदर आपको हेलोजन में फॉग लैम्प्स देखने के लिए मिल जाते हैं, वो भी आपको हम जलवा के दिखा देते हैं। तो इस तरह के कुछ फॉग लैम्प्स गाड़ी के अंदर आप देख सकते हैं। गाड़ी की ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो ग्राउंड क्लियरेंस भी गाड़ी की ठीक ठाक आपको देखने के लिए मिल जाएगी जो कि आपको शायद ऑफ रोडिंग में और ज़्यादा हेल्प करे। गाड़ी का डोर खोलते ही कुछ इस तरह का लग्जरी फील मिल जाता है। यहाँ पर आपको सारे के सारे विंडो कंट्रोल बटन देखने के लिए मिल जाते हैं, ऑटोमेटिक ओ आर वी एम्स देखने के लिए मिल जाते हैं, छः स्पीकर गाड़ी के अंदर आते हैं जो कि अच्छा खासा साउंड प्रोड्यूस करते हैं। मैंने साउंड सुना है, साउंड से मुझे कोई शिकायत नहीं है। अगर बात करें गाड़ी के स्टीयरिंग व्हील की तो मल्टी फंक्शनल स्टीयरिंग व्हील से लेकर आपको automatic AC, automatic climate control, power steering, power window, semi digital instrument cluster, इन सभी चीज़ों के साथ गाड़ी आपको देखने के लिए मिल जाएगी। बाकी अगर बात करें गाड़ी के एसी वेंट्स के बारे में तो एसी वेंट्स भी आपको काफ़ी अच्छे खासे मिल जाते हैं और उनके अंदर आपको क्रोम टच फिनिश भी देखने के लिए मिल जाती है। डुअल टोन कलर का जो गाड़ी का डैशबोर्ड है, गाड़ी का जो Interior है वो काफ़ी ज़्यादा लग्जरी फील देता है। नो डाउट आपको गाड़ी के अंदर इस तरह का कुछ आपको एक पाइपिंग क्रोम देखने के लिए मिल जाती है जो कि कनेक्टेड रहती है गाड़ी के एसी वेंट्स से। ग्लव बॉक्स खोलते ही इस तरह का कुछ स्पेस गाड़ी के ग्लव बॉक्स के अंदर आपको देखने के लिए मिल जाता है।
और वहीं अगर बात करें गाड़ी के हम स्टीयरिंग के बारे में, लेदर फिनिश में स्टीयरिंग आपको मिल जाता है, जो कि इस तरह का कुछ इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर के साथ आता है। एसी वेंट्स नो डाउट बहुत ज़्यादा स्टाइलिश है। सीट तक सभी चीज़ में आपको फैब्रिक देखने के लिए मिल जाता है, जबकि कंपनी ने कहा था कि गाड़ी की जो सीट्स हैं उनको आपको लेदर अपहोल्स्ट्री में देखने के लिए मिल जाएगा और जो ओनेक्स की बैचिंग है वो भी सीट से लेकर गाड़ी के मैट्स तक सभी में देखने के लिए मिल जाएगी। लेकिन यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं कि कोई भी आपको बैचिंग ONX की या फिर सीट पे या फिर गाड़ी की मैट्स में देखने के लिए नहीं मिलती है। बाकी मुझे बोला गया था कि शायद इसके अंदर कवर चढ़ेंगे तब आपको शायद उस बैचिंग को देखने के लिए मिल जाएगा, लेकिन अभी तो कुछ भी नहीं देखने के लिए मिल रहा है, सारी की सारी ब्लैंक पड़ी है। गाड़ी की अगर बात करें हम प्लास्टिक के बारे में तो नो डाउट स्कोडा है तो अच्छी खासी प्लास्टिक का यूज़ करा है। बिल्ड क्वालिटी गाड़ी की बहुत ज़्यादा अच्छी है। गाड़ी का अगर हम इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर खोलते हैं तो कुछ इस तरह का जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो आपको सामने देखने के लिए मिल जाता है, जो कि इतना ज़्यादा बुरा नहीं है, ठीक ठाक है, लेकिन जिस प्राइस रेंज में गाड़ी आती है तो उसमें बहुत ज़्यादा ऑप्शंस हैं आपके पास। सेवन इंचेस का जो इंफोटेनमेंट सिस्टम है इसके अंदर आपको वायरलेसली एंड्रॉयड, एप्पल और ऑटो कार प्ले देखने के लिए मिल जाएगा। गाड़ी के अंदर थोड़े बहुत फंक्शंस भी हैं इंफोटेनमेंट सिस्टम की अगर हम बात करें, जैसे कि अगर बात करें हम ब्राइटनेस के बारे में तो चार ऑप्शंस आपको देखने के लिए मिल जाते हैं, ब्राइटेस्ट, ब्राइटर, मॉडरेट और डार्कर। वहीं अगर बात करें लैंग्वेज के बारे में तो लैंग्वेज भी आपको चार ऑप्शंस के साथ देखने के लिए मिल जाती है, इंग्लिश, अरबिक, स्पेनिश और फ्रेंच। तो ये कुछ चार लैंग्वेज के साथ ही ये इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको देखने के लिए मिल जाता है। अगर आप म्यूज़िक सिस्टम से नाखुश हैं या फिर आपको नहीं पसंद आ रहा है तो ऑलवेज़ आपके पास ऑप्शंस अवेलेबल रहते हैं, आप आफ्टर मार्केट जा सकते हैं, एक अच्छा सा इंफोटेनमेंट सिस्टम लगवा सकते हैं अगर आपको पसंद नहीं है। लेकिन अगर बात करूँ मैं टच की तो अच्छा खासा रिस्पॉन्स मुझे टच का यहाँ पे देखने के लिए मिला, लेकिन फिर भी अगर आप सेटिस्फाइड नहीं हैं तो जा सकते हैं आप बाहर से अपना म्यूज़िक सिस्टम इंस्टॉल करवा सकते हैं। गाड़ी के साथ आपको ये स्पेयर व्हील देखने के लिए मिल जाता है जो कि सिक्सटीन इंचज़ का सेम साइज़ का रहता है। और अगर गाड़ी की हम सीट पूरी की पूरी फ्लैट कर दें तो इस तरह का कुछ मैसिव स्पेस भी आपको देखने के लिए मिल जाता है। इसका मतलब ये है कि अगर कहीं आप बाहर जाएं तो अच्छा खासा स्पेस क्रिएट करके बाहर अपने दोस्त यारों के साथ लंबे टूर पर जा सकते हैं। नो डाउट गाड़ी की जो प्लास्टिक है उसको काफ़ी अच्छा सा इन्हेंस करके कंपनी ने मार्केट के अंदर गाड़ी ये उतारी है और जो लेदर की क्वालिटी है वो भी बहुत ज़्यादा अच्छी है। बाकी गाड़ी का हॉर्न जो है मुझे पर्सनली बिल्कुल पसंद नहीं आया। एक अच्छी खासी कॉस्ट कटिंग करी गई है हॉर्न को लेके, मतलब इतनी भी क्या चिंदी चोरी करना, अच्छा खासा एक हॉर्न तो दे ही सकते थे। बारह तेरह लाख रुपए इंसान इन्वेस्ट कर रहा है तो एक हॉर्न तो वो डिज़र्व करता ही है। बाकी टिल्ट एडजस्ट गाड़ी का जो स्टीयरिंग है वो आपको देखने के लिए मिल जाता है। आप अपने हाइट के हिसाब से गाड़ी का जो स्टीयरिंग है उसको एडजस्ट कर सकते हैं। Engine के बारे में तो आपको वन लीटर का T S I three cylinder turbo charge petrol engine देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि आपको 114 बी एच पी की और 178 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क जनरेट करेगा। ये गाड़ी आपको six speed only manual transmission के साथ देखने के लिए मिलेगी। ऑटोमेटिकली में अभी ये वेरिएंट अवेलेबल नहीं है। अगर बात करें गाड़ी के प्राइस के बारे में तो ये जो प्राइस है आपको 12 लाख ऑलमोस्ट एक हज़ार कम चालीस हज़ार का एक्स शोरूम में देखने के लिए मिल जाएगा। सिटी टू सिटी डिफ़र भी करता है कि पाँच छः हज़ार रुपये ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन इस प्राइसिंग रेंज के अंदर ये गाड़ी आपको देखने के लिए मिल जाएगी। बाकी अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर आपको लगता है ये वीडियो किसी यार दोस्त को आपके देखने चाहिए तो प्लीज़ प्लीज़ उनके साथ ही वीडियो ज़रूर शेयर कर देना, ताकि उनको भी पता लगे कि भाई वो क्या चीज़ लेना चाह रहे हैं। चलिए मिलते हैं वीडियो के नेक्स्ट सेगमेंट में, तब तक अपने घर पर रहिए, अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करिए और अपना ख्याल रखिए।